सीम नितीश कुमार पर साथ निश्चय योजना में घोटाले का आरोप लगाते हुए जेल भेजने के चिराग पासवान के बयान पर बीजेपी सांसद रविकिशन ने पलटवार किया है सोंबार को उन्होंने कहा कि 15 साल के शासन में नितीश कुमार पर एक दाग नहीं है किस लिए जेल जाएंगे रविकिशन ने कहा कि सीम पर इस तरह का आरोप लगाना घलत है इसके लिए चिराग पासवान को माफी मांगनी चाहिए महीं चिराग ने कहा कि बिना जाच के किसी को भी क्लीन चिट नहीं दी जानी चाहिए कि जीतने के लिए हेडलाइन के लिए कुछ भी बोल देना एक बात हुए किस बारे में किस लिए जेल जाएंगे क्या कि उन एक दाग नहीं उनके पर 15 साल में एक कलंक नहीं कुछ नहीं बना उन्होंने अपने लिए इसलिए जेल जाएंगे इमानदारी की नितागिरी करें, इमानदारी के मुखिम मंतरी रहें तो जेल जाएंगे ये कौन सी भाषा हुई? ऐसी मुखिम मंतरी के बारे में ऐसे हरो गलत बात उनको माफी मांगने चाहिए